हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। कंज्यूमर प्रोटेक्शन तो मैंने पूरा का पूरा Term 2 का पढ़ा दिया है, लेकिन ये वीडियो आप सबको जरूर देखनी चाहिए क्योंकि मैं इसमें क्लास दो मेन बातें बताऊंगा जो आपके एग्जामिनेशन में काम आएंगे। सबसे पहली बात, जो मैंने पहली वीडियो बनाई कंज्यूमर प्रोटेक्शन की, उसके अंदर मैंने जितनी भी चीजें कराई हैं, राइट है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, इंपॉर्टेंस है, उसके बाद जो क्लास 3 टीयर सीक रिड्रेसल एजेंसी है, वो सारी चीजें ठीक है, लेकिन एग्जामिनेशन में इंपॉर्टेंस नहीं पूछा जाएगा, तो आप उसे लर्न मत करना। वो वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा या मैं उस वीडियो को मैं कमेंट में पिन कर दूंगा, क्योंकि सीबीएसई ने जो पहला सिलेबस दिया था, सबसे पहले जो Term 2 का सिलेबस आया उसके अंदर इंपॉर्टेंस लिखा हुआ था, लेकिन बाद में सीबीएसई ने जो अपडेटेड सिलेबस भेजा उसके अंदर क्लास कंज्यूमर प्रोटेक्शन के इंपॉर्टेंस जो है वो नहीं पढ़ने आपको, तो उसको स्किप कर सकते हो। दूसरी बात, हम जो पढ़ रहे थे क्लास consumer protection act 1986 पढ़ रहे थे, 1986 के बाद अमेंडमेंट आया 1991 में, उसके बाद जो अमेंडमेंट आया क्लास अमेंडमेंट वो 1993 में आया अमेंडमेंट, फिर आया क्लास 2002 में अमेंडमेंट, और उसके बाद क्लास इस पूरे एक्ट को ही पूरी तरीके से बदल दिया और एक नया एक्ट बना दिया consumer protection act 2019। तो ये आपको ध्यान रखना है कि अब आपके सिलेबस में जो एप्लीकेबल होगा, मैंने बहुत रिसर्च किया, स्टडी की, पता किया, तो आपके सिलेबस में जो एप्लीकेबल होगा वो consumer protection act 2019 एप्लीकेबल होगा। तो सर क्या वो सारा का सारा हमारा वेस्ट हो गया? नहीं बेटा, वो सारी चीजें ठीक है, उसमें एक पेज का फर्क है जो मेजर बच्चों को पता भी होगा, राइट। और मैं आज वीडियो उस चीज के लिए बना ही नहीं रहा, यही फर्क है कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के अंदर पहले आप 20 लाख रुपए तक के सामान के लिए जाते थे, अब अगर आपका सामान 1 करोड़ रुपए या 1 करोड़ रुपए से कम का है, आपके गुड्स एंड सर्विसेज की वैल्यू अगर 1 करोड़ या उससे कम है तो आप डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जा सकते हो और कंप्लेन फाइल कर सकते हो। स्टेट की बात करें तो पहले आप 20 लाख से 1 करोड़ तक जाते थे, अब 1 करोड़ से बढ़कर 10 करोड़, यानी आपके सामान की कीमत अगर 1 करोड़ से ज्यादा है और 10 करोड़ तक है तो क्लास आप स्टेट में जाओगे, और आपके सामान की कीमत अगर 10 करोड़ से ज्यादा है, 10 करोड़ 1 रुपए से लेकर कितना भी ज्यादा है, तो आप जाओगे नेशनल कमीशन में। और अगर आप यहां से सेटिस्फाई नहीं हो तो आप जाओगे सुप्रीम कोर्ट में। लेकिन पहले ये लिमिट थी 20 लाख, बढ़ाकर फिर 1 करोड़ हो गई, और सॉरी हाँ 1 करोड़ और 1 से ज्यादा, यही एक मेजर चेंज है, इसके अलावा कोई चेंज नहीं। लेकिन इस वीडियो को सेपरेट बनाने का एक अलग मेरा मोटो है जो ध्यान से सुनना। मैं ये नहीं चाहता कि बस आपको ये लिमिट्स बता दी और क्लास ये समझा दिया उससे काम हो जाएगा। मैं तुम्हें पूरी नॉलेज दूंगा कि ये क्यों इतना इंपॉर्टेंट है एज अ कंज्यूमर। आपको मुझे पता होना चाहिए, मैं भी एक कंज्यूमर हूं तो मुझे पता होना चाहिए कि यार ये क्यों लाया गया, ठीक है। तो मैंने ये खैर ये तो बता ही दिया क्लास, इसको बोलते हैं पेक्यूनरी जुरिडिक्शन, यानी क्लास पेक्यूनरी का मतलब क्या है इन टर्म्स ऑफ मनी। तो अगर आपके सामान की कीमत 1 करोड़ या उससे कम है तो आप डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जाओगे, अगर आपके सामान की कीमत 1 करोड़ से ज्यादा और 10 करोड़ से कम या 10 करोड़ है तो आप स्टेट में जाओगे, और 10 करोड़ से ज्यादा है तो आप नेशनल में जाओगे।
अब डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से आप सेटिस्फाई नहीं हो तो आप 45 डेज के अंदर आप कहां जा सकते हो क्लास, स्टेट में जा सकते हो। स्टेट से सेटिस्फाई नहीं हो, 30 डेज के अंदर क्लास आप जा सकते हो नेशनल। वैसे ये भी 30 था, लेकिन पावर बढ़ाकर 15 दिन एक्स्ट्रा कर दिया गया, उससे ज्यादा नहीं हो सकता ये, मैक्स टू मैक्स 45। फिर 30 डेज के अंदर आप सुप्रीम कोर्ट में अप्लाई कर दोगे। ये एक मेजर जो है चेंज ये कर दिया गया। भाई देखो, समय के साथ साथ नियम कानून बदलते हैं। पहले की जो 20 लाख की वैल्यू थी वो बहुत ज्यादा थी यार, 1986, क्या 1986 में ई कॉमर्स हमारा बहुत पॉपुलर था? अमेजन, स्नैपडील, फ्लिपकार्ट ऐसी चीजें क्या 1986 में थी? नहीं। तो उस समय पे लॉ बनाया गया, जमाना अलग था, दौर अलग था। उस समय शायद एक रुपए की वैल्यू बहुत हुआ करते। मुझे आज भी याद है कि उस टाइम पे जो सैलरी, मतलब कि मुझे याद है, इसका मतलब मैंने था नहीं उस टाइम पे, लेकिन मुझे बताते हैं जैसे ग्रैंडफादर जो होते हैं, आपके घर में कोई बड़े बुजुर्ग होंगे तो बताते हैं उनकी सैलरी 12 रुपए, 15 रुपए, 20 रुपए, इवन सौ सौ, दो दो सौ रुपए सैलरी हुआ करती थी हर महीने की। तो उस टाइम पे अगर किसी ने कोई बहुत अच्छी चीज खरीदी तो वो यार वो भी 50, 100, 200 रुपए तक का होगा। लेकिन क्या आज वो पॉसिबल है? नहीं। तो समय के साथ साथ जो है कंडीशन बदलती है, रास्ते बदलते हैं, पेनल्टी बदली जाती है, रूल रेगुलेशन बदले जाते हैं, कस्टम, ट्रेडिशन, बिलीफ, सब चीज धीरे धीरे बदलती चली जाती हैं। इसीलिए क्लास उसके हिसाब से लॉ को भी बदलना साथ साथ बहुत जरूरी है। हमारे यहाँ लॉ वैसे भी बहुत लेट बदलते हैं, बट फाइनली क्लास ये जो जुलाई, देखो वैसे तो ये शायद ना, मतलब कि लगभग 9 अगस्त को प्राइम जो हमारे प्रेसिडेंट साहब हैं उन्होंने इसको हरी झंडी दे दी थी, लेकिन ये क्लास इनफोर्स में आया क्लास 20 जुलाई 2020। एक्ट जो है वो है कोपरा, यानी कि Consumer Protection act 2019, पहले 1986 था। इसके बाद कई सारे अमेंडमेंट देखो मैंने बताया आपको, फिर ये क्लास बन गया आपका COPRA 2019। अब इसे लाने की जरूरत क्या पड़ी, इसमें क्या-क्या मेन चेंजेस है। हालांकि ये बहुत ज्यादा आपके सिलेबस से रिलेटेड नहीं है, लेकिन आपको पता है मैं आपको नॉलेज देता हूं हमेशा कि कहीं भी आगे जाओ, कहीं भी कुछ लाइन लिखो ना, तो एक अलग ही आपकी कॉपी में, आपके आंसर शीट में अलग ही चमक आए, निखार आए। तो सबसे बड़ी बात क्या है, पहले प्रोसेस डिजिटल नहीं था। क्या उस टाइम डिजिटल का जमाना था? क्या उस टाइम पे हर चीजें ऑनलाइन होती थी? क्या ई कॉमर्स था? क्या घर बैठे बैठे सब्जियां राशन से लेकर गाड़ी तक घर डिलीवरी हो जाती है? शादियां ऑनलाइन हो रही हैं, सब्जी ऑनलाइन हो रही है, पंडित जी ऑनलाइन पूजा पाठ कर रहे हैं, डॉक्टर ऑनलाइन जो है कंसल्टेंसी दे रहा है। क्या ये चीजें पहले 1986 में होता था? नहीं होता था। इसीलिए पहले आप कंप्लेन करने के लिए सेलर, जहां पे सेलर, रूल क्या था, जहां पे सेलर है वहां के कोर्ट में जाओगे आप। जहां सेलर है, अगर सेलर यहां है तो मैं यहां के कोर्ट में जाऊंगा, लेकिन वो सारी बंदी से हटा दी क्लास। अब पूरा प्रोसेस डिजिटल कर दिया। कंप्लेन भी फाइल करनी है तो आप डिजिटली ऑनलाइन कंप्लेन फाइल कर सकते हो। इवन अगर आपको बुलावा आता है कोर्ट में, आप नहीं जा सकते, तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू आप घर बैठे बैठे क्लास वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू क्लास अटेंड कर सकते हो। लॉकडाउन में, कोरोना काल में भी ऐसा ही हुआ।
कोर्ट के जो सेशंस हुए वो ऑनलाइन हुए, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू हुए। बहुत सारे मीटिंग्स जो हुई सीबीएसई के एग्जामिनेशन को कैंसिल को लेके जो मीटिंग हुई थी रमेश पोखरियाल जी की सीबीएसई से, वो भी जो ही वो हुई ऑनलाइन ही हुई, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू हुई। मोदी जी की जो मीटिंग चली थी जहाँ पे केजरीवाल जी ने वायरल कर दिया था, आ, मतलब कि पब्लिक कर दिया था उस मीटिंग को, तो भैया वो भी किस तरह से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू हो रही थी। तो भैया ग्राहक देखो ये कोई क्रिमिनल तो है नहीं, तो यहाँ पे क्लास यहाँ पे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू यहाँ पे क्या हो सकता है क्लास मीटिंग हो सकती है। तो ये नई नई चीजें ऐड हुई हैं, डिजिटल दौर है भैया, ग्राहक को जाने की जरूरत नहीं है, उसका धोखाधड़ी हुई है तो वहां पे आप ऑनलाइन कंप्लेंट फाइल कर सकते हो। और मोर प्रोटेक्शन दी गई है ग्राहक को कि दुकानदार ग्राहकों को ना लूटे। ग्राहक भगवान होता है, consumer is the king pin of market, consumer is the purpose of business. Business आया कहां से जब कंज्यूमर नहीं है, कंज्यूमर थे तभी तो बिजनेस आया, तो यार उसको प्रोटेक्ट करना है। दूसरी बात, ई कॉमर्स को पूरा का पूरा कवर किया गया, स्नैपडील, फ्लिपकार्ट, अमेजन, कहीं से भी सामान खरीदोगे तो भी तुम्हें प्रोटेक्शन मिलेगी, वहां तो और पक्का मिलेगी, बिकॉज वहां इनवॉइस होता है, बिल होता है पूरा पक्का, तो भैया वहां पे तुम कंप्लेंट फाइल कर सकते हो। पहले क्या था, सामान किससे खरीदा, अब अमेजॉन पहले कहता था भैया मैं कौन हूं, मैं तो सामान बेच, मैं तो प्लेटफॉर्म है, मैं मेरा थोड़ी सामान है, मैं तो प्लेटफॉर्म बेच रहा हूं, मेरा सामान थोड़ी है। दुकानदार को कंप्लेन करो जिसका सामान है, लेकिन नहीं, आप सीधे अमेजन को पकड़ सकते हो। लायबिलिटी किसकी है? प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरर की लायबिलिटी है, सर्विस प्रोवाइडर की लायबिलिटी है, प्रोडक्ट को जो बेच रहा है उसकी लायबिलिटी है। बेटा Consumer Protection act 2019 को थोड़ा डीपली समझा रहा हूं, रट्टा मारने की कोई जरूरत नहीं किसी भी चीज को, सिलेबस में एग्जामिनेशन में नहीं पूछेगा ना के बराबर चांस है, लेकिन ये नॉलेज आपको होनी चाहिए। दस मिनट लूंगा क्लास, आपको पूरी चीज समझा दूंगा, लाइफ में बहुत काम आएगा, राइट। तो मैं कुछ सोच समझ के बता रहा हूँ, तो बहुत ध्यान से समझना, ठीक है। तो सबसे पहला लायबिलिटी ऑफ प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरर, जिसने सामान बनाया वो भी लायबल है, सर्विस प्रोवाइडर यानी कि अमेजन, अमेजन सर्विस दे रहा है वो भी लायबल है, प्रोडक्ट को जो बेच रहा है दुकानदार क्लास वो भी लायबल है, बनाने वाला भी, बेचने वाला भी और सर्विस अमेजन वाला भी। लाइक मैंने ओला से, उबर से कैब बुक किया, कैब वाले ने मुझे अच्छी सर्विस नहीं दी, तो मैं ओला उबर के ऊपर भी कंप्लेंट फाइल कर सकता हूं, उसकी भी लायबिलिटी बनेगी। वो ये नहीं बोलेगा भाई मेरा काम क्या है, मेरा काम तो सिर्फ ऐप में आप दोनों को मिलाने का है, सर्विस उसने खराब की, ड्राइवर ने खराब की, ड्राइवर को कंप्लेन करो, नहीं, अब भैया वो भी लायबल होगा। तो इस तरीके से क्लास इनको भी घेर लिया आप, ठीक है। सबसे अच्छा मुझे ये लगता है क्लास, दिस इज कॉल्ड मध्यस्थता, यानी कि class mediation cells. Mediation cells बना दिए गए कि ठीक है ग्राहक ने कंप्लेंट फाइल की तो ये फोन करेंगे, इन, ये, ये फोन करेंगे भाई ग्राहक को आ जाओ, वहां से फोन करेंगे दुकानदार को आ जाओ, आप दोनों बैठ जाओ, आप दोनों कोर्ट में मत जाओ, पहले मध्यस्थता कर लो, दोनों बातचीत कर लो, आपस में निपटा लो, सुलझ जाए तो यहीं खत्म कर दो, कोर्ट में ऑलरेडी बहुत भीड़ है, कोर्ट में जाने की जरूरत क्या है, केस बहुत लंबा खिंच जाएगा। यानी ये बहुत अच्छी चीज है भाई, ठीक है दुकानदार को लगता है यार ये तो फंस जाऊंगा मैं, कोर्ट में चला जाऊंगा, ठीक है भाई ठीक है मैंने गलत सामान दिया, तो गलत सामान मार्केट से उठाएगा, कॉम्पनसेशन देगा, आपस में सेटलमेंट हो जाएगा और इस सेटलमेंट की कोई फीस नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास यहाँ पे सेटलमेंट हो जाएगा। यानी अच्छी बात है कि दुकानदार और ग्राहक दोनों मिलकर आपस में सेटल कर लेंगे तो कोर्ट में भीड़ इकट्ठा नहीं होगी और जो पुराने पेंडिंग केसेस हैं वो जल्दी जल्दी निपटते चले जाएंगे। तो ये सारे के सारे बेनिफिट्स हैं जो नए में हैं और जो पुराने में नहीं थे। मेडिट जो ये मेडिएशन वाला है ये पुराने में नहीं था, यानी 1986 वाले में नहीं था।
फेक एडवर्टीजमेंट देते हो, मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट देते हो, कोई भी कि भाई चार दिन में निखार आ जाएगा, बाल स्ट्रांग हो जाएंगे, या फिर ये ये ताबीज पहनोगे तो ये हो जाएगा, और ये बहुत सारी चीज़ें क्लास फेक एडवर्टीजमेंट होते हैं, तो आपको डिस्क्लेमर देना पड़ेगा, चीज़ों को बताना पड़ेगा, भाई वहाँ पे आप इस चीज़ को नहीं कर सकते। अगर आप करोगे तो भैया फंस जाओगे consumer protection act nine, two thousand nineteen के लिए, ठीक है। तो गलत एडवर्टीजमेंट, मिसलीडिंग, ये सब चीज़ रोक दी गई है पहले से, ठीक है। अच्छा, आपने एक केस सुना होगा मैगी का, कि जब मैगी का केस आता है, जब रजनीगंधा का केस आता है, तो जो स्पॉन्सर होते हैं उनके, यार सॉरी, जो क्लास एक तरीके से सेलिब्रिटी जो एंडोर्समेंट कर रहे होते हैं उसको, उनकी भी बात आती है, उनको भी घेरने की बात आती है। तो यहाँ पे वो भी डाला है कि भैया अगर तुम एक सेलिब्रिटी हो, एंडोर्सर हो, और तुम या एंडोर्सी हो, एंडोर्समेंट कर रहे हो, और तुम फंस गए बीच में, तुमने गलत प्रोडक्ट का एडवर्टीजमेंट, अभी सलमान खान हमसे बोलेगा, शाहरुख खान हमसे बोलेगा, अमिताभ बच्चन हमसे बोलेंगे, या फिर कोई भी बड़ी सेलिब्रिटी आके हमसे ये चीज़ बोलेगा कि यार ये प्रोडक्ट मैं यूज़ करता हूँ, आप भी यूज़ करो, तो भैया इसका मतलब हम तो उनके भरोसे पर सामान ले रहे हैं, तो वो भी लायबल होंगे, उनकी लायबिलिटी भी यहाँ सेट कर दी, जो कि पहले COPRA में नाइनटीन एटी सिक्स में नहीं थी। बाकी कोई भी दुकानदार आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन को विदाउट गवर्नमेंट, सरकार मांगे तो देना पड़ेगा, देखो सरकार के अलावा कोई मांगे तो without permission of the customer आप उसे नहीं दे सकते। कई बार क्या होता है कि आप ना, कई सारी वेबसाइट्स होती है ना जहां पे अपना नाम डालते हो, नंबर डालते हो, तब जाके अंदर घुसने दिया जाता है, ईमेल डालते हो आप, तब जाके नंबर अंदर घुसने दिया जाता है, तो वो इन्फॉर्मेशन आपकी कलेक्ट कर लेते हैं, फिर वो इस, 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 इस इन्फॉर्मेशन को रेलेवेंट पार्टी को बेचते हैं, सेल करते हैं, राइट। तो ये चीज क्लास नहीं कर सकते आप। रही बात अगली, सेलर का जगह इरेलीवेंट है, आप ऑनलाइन बैठ के कहीं भी कंप्लेंट फाइल कर सकते हो। अगर सेलर गिल्टी पाया गया, लाइसेंस कैंसिल कर दिया जाएगा दो साल तक पहली बार में, और दूसरी बार गिल्टी पाया, पाया गया तो परमानेंट उसका लाइसेंस कैंसिल कर देंगे, परमानेंटली उसका धंधा बंद हो जाएगा, राइट। तो ये है सारी की सारी चीजें, और नई नई चीजें आई, और सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज है इसके अंदर एक रेगुलेटर बनाया गया। जिस तरीके से आईसीएआई का रेगुलेटर नफरा है, एनएफआरए, उस तरह से क्लास सेबी जो है वो स्टॉक एक्सचेंज का रेगुलेटर है, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया यानी कि आरबीआई जो है कमर्शियल बैंक का रेगुलेटर है, उसी तरीके से क्लास consumer protection act nine, अ, 2019 का रेगुलेटर बना है central consumer protection authority, CCPA भी कहते हैं क्लास। ये तब काम करेगा जब कंज्यूमर लॉ का वायलेशन हो, कोई भी अगर वायलेशन लॉ का किया तो क्लास ये एक्टिव हो जाएगा, और फिर ये सारी चीजों की ये कॉम्पिटेंट पार्टी है, ये कॉम्पिटेंट क्लास एक तरीके से अथॉरिटी है, इनके पास पावर है, ये अपने हिसाब से डिसीजन लेंगे। जैसे पुलिस वाले ढंग से काम नहीं करते तो कई बार लोग क्या बोलते हैं कि भाई हमारी जो है वो, अ, सीबीआई को जांच दी जाए तो सीबीआई अच्छे से करेगी, राइट। इसी तरीके से क्लास ये सीसीपीए है, ओके। तो बाकी ये क्लास जो ये है तुम्हारा मेन, ये तुम्हारे सिलेबस का पार्ट है, तो ध्यान रखना। वैसे एग्जामिनेशन में कभी भी कोई नया लॉ चेंज होता है या फिर कोई भी चेंज आता है तो कोशिश करते हैं कि पुराना और नया दोनों ही बच्चों को नंबर मिले, लेकिन फिर भी मैं आपको अभी एग्जामिनेशन बहुत टाइम है, मैं तुम्हें पूरा परफेक्ट याद करा के भेजूंगा, डोंट वरी। थोड़ा सा चेंज कर लो क्लास, 1 करोड़ एक से दस और दस से ज़्यादा। बाकी डेज में, अच्छा पेनल्टी की बात करें तो पेनल्टी वगैरह पहले अलग थी, अब अलग है। तो पेनल्टी तुमसे मुझे पक्का पता है पूछेगा नहीं, लेकिन फिर भी पाँच लाख तक कोर्ट फीस कुछ भी नहीं है, निल है। और उससे ज़्यादा की अगर आपके सामान की कीमत है तो दो सौ रुपये से लेकर सात हज़ार पाँच सौ रुपये तक, बहुत छोटा सा अमाउंट है कंप्लेन फाइल करने का। पाँच लाख का सामान अगर आपका हुआ है तो उस पर कोई कंप्लेन फाइल नहीं है। तो सोचो मेजर लोग तो यही निपट गए फ्री में ही। बाकी थोड़ा बहुत जो है, अब सामान तुम्हारा दस लाख का है, ग्यारह बारह लाख का है, तो तुम सात सात हज़ार आठ हज़ार रुपये कंप्लेंट की फीस जो है वो आप दे सकते हो, राइट। बाद में अगर आप केस जीत गए तो आप वापस ले लेना, सारा का सारा कॉम्पनसेट कर लेना। बाकी कंज्यूमर कौन है, वो कौन कंप्लेंट फाइल कर सकता है, ये सारी चीजें जो है मैंने इस वीडियो में कवर कर रखा है, वो सारा सेम है। तो बेसिकली आज की वीडियो मेरे को बनाने का पर्पस ये था, एक तो क्लास आपको ये बातें बताना, क्लास यहाँ पे लिमिट्स चेंज हो गई हैं क्लास, ठीक है। तो पेक्यूनरी जो अमाउंट है गुड्स एंड सर्विसेज का वो चेंज हो गया है। और इसके अलावा क्लास आपको नॉलेज देना कि किस तरीके से Consumer Protection act 2019 जो है अब बेटर है, एक तरीके से लाइट जो है प्रो, प्रो वर्जन है एक तरीके से, और आपको काफी ज्यादा फायदा देगा। तो अगर एग्जामिनेशन में कहीं भी मौका मिलता है लिखने का COPRA से रिलेटेड कुछ भी, तो अपने आंसर को चार चांद लगा सकते हो। टेक केयर, बाय बाय। अच्छा लगे तो लाइक करना, वीडियो को शेयर करना अपने सारे क्लासमेट में, कमेंट बताना क्लास की कैसा लगा आपको, और सारे बच्चों को शेयर करके इसको शेयर कर देना बस। थैंक यू वेरी मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो पहले टेक केयर, बाय बाय। और जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन की वीडियो है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा क्लास, यहाँ पे लिंक कर दूंगा, उससे आप पूरा पढ़ लेना। बस इस चीज को आप थोड़ा सा चेंज कर देना। Okay, take care, bye bye, God bless you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।